कर्क राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आने वाली अगले 48 घंटे के अंदर ही आने की अगले दो दिनों के भीतर 12 ब्राह्मण को भोजन करना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, अब आप सभी के जीवन काल में कुछ बड़ा होने वाला है। यह भविष्यवाणी स्वयं शैलेंद्र पांडे की है, जो 101% सटीक है। दोस्तों, आज तक मेरा भविष्यवाणी कभी गलत साबित नहीं हुआ है और आज के इस वीडियो में आप सभी को जो जानकारी देने वाले हैं, आप सभी की जिंदगी को बदल देगा। अगर मेरा एक भी शब्द बादल निकले तो कह देना, मैं पूरे जीवन भर आप सभी का गुलाम बन जाऊंगा। लेकिन हमारा इतना शर्त है, आप हमारे वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा, आपका जीवन बदल जाएगा। क्योंकि दोस्तों, हम आप सभी के लिए हमेशा ऐसी जानकारियां लाते हैं जिससे आप सभी की जीवन में कुछ भला हो सके। अगर यकीन ना हो तो आप हमारे वीडियो को लगातार आज से लेकर सात दिनों तक देखिए। यदि आप सभी के जीवन में कोई बदलाव नहीं होता है तो आप हमारे वीडियो देखना बंद कर दीजिए। लेकिन दोस्तों, हम इस बात की गारंटी देते हैं, सात दिनों के भीतर आप सभी का जीवन बदल जाएगा। जिस क्षेत्र में आप सफल हो रहे थे, उसे क्षेत्र में आप सफलताओं को प्राप्त करेंगे। जो कार्य आपका नहीं बनता था वह कार्य बनने लग जाएगा और जो दुश्मन आपको परेशान करता था वह दुश्मन आपके पैरों पर गिर जाएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि हम जो भी भविष्यवाणी करते हैं वह ऐसे ही नहीं करते हैं। ग्रह गोचर की पूरी तरह से छानबीन करते हैं, फिर जानकारी देते हैं और जो सावधानी रखनी होती है, जो उपाय करने होते हैं, वह भी हम आपको ग्रह गोचर को देखकर ही बताते हैं, जो आप सभी के जीवन में सटीक बैठते हैं और जो आपके अशुभ ग्रह को भी शुभ ग्रह में बदल देते हैं। तो दोस्तों, इतने महत्वपूर्ण जानकारियां हम आप सभी के लिए लेकर आते हैं और इन सभी के बदले आपसे कुछ भी नहीं चाहते। बस आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाए। सब्सक्राइब करने में आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। बस आप ऐसे सब्सक्राइब कर लें और आने वाले सात दिनों के अंदर अपने जीवन को बदलते आप खुद देख पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों, वीडियो के मुख्य विषय के ऊपर बात करते हैं। आने वाले अगले दो दिनों के भीतर आप सभी के जीवन में इतनी बड़ी खुशियों का अंबार लगने वाला है कि आपको बारह ब्राह्मण को भोजन करवाना पड़ेगा। दोस्तों, आपने यह कहावत सुनी होगी कि पौराणिक जमाने में जब भी राजाओं महाराजाओं को बड़ी बड़ी कामयाबी, बड़े बड़े सफलता जैसे युद्ध में विजय हो जाना या बहुत बड़ी सफलता हासिल हो जाने पर वह अपने घर में ब्राह्मणों को भोजन करवाते थे। बस कुछ ऐसा ही समय अब आप सभी के जीवन में आने वाला है। दोस्त, इतने बड़े खुशखबरी आप सभी को मिलेगा कि आपको बारह ब्राह्मण को भोजन करना पड़ेगा। बस आप वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। हम आपको हर एक विषय के ऊपर विस्तार से बताएंगे कि आप सुबह के जीवन में अगले 48 घंटे के अंदर कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं और कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है।
वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वे सभी वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। दोस्तों, आने वाले अगले 48 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन में सभी नकारात्मक चीजों से सकारात्मक फल मिलने वाले हैं। जो लोग आपको फंसाने की कोशिश कर रहे थे, जो आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे, उनका खेल अब खत्म होने जा रहा है। आप यह सब अपनी आंखों से देख पाएंगे। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मेरी बातें 100% सच हैं। जो बातें मैं आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताने वाला हूं, उन्हें सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। प्यारे दोस्तों, आपने अपने जीवन में अच्छे और बुरे दोनों समय देखे हैं। जब अच्छा समय था तो आपके पास धन दौलत थी, ऐशो आराम था और रिश्तेदार आपके आसपास मंडराते रहते थे। लेकिन जैसे ही बुरा समय आया, सबसे पहले वही रिश्तेदार आपसे दूरी बनाने लगे। यही जीवन की कड़वी सच्चाई है। आपने अपने जीवन में बहुत से कष्ट और परेशानियों का सामना किया है, पर कभी किसी के साथ छल नहीं किया, ना ही गलत तरीकों से कमाई की। लेकिन प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में आपके खिलाफ षड्यंत्र रचने वाले लोग भी बहुत होते हैं। कुछ लोग आपकी खुशियों को बर्दाश्त नहीं कर पाते, आपकी सफलता से जलते हैं और आपको आगे बढ़ते देखना नहीं चाहते। इसी वजह से वे आपके खिलाफ साजिशें रचते हैं। ऐसे लोगों से आपको समय रहते सावधान रहना है और उनसे दूरी बनानी है। आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम में मैं आपको कई बड़े राज बताने वाला हूं। इन बातों को सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि यह वह सच्चा है जिन्हें आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। इसलिए थोड़ा समय निकालिए और ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक ध्यान से देखिए। मैं आपको हर महत्वपूर्ण बात विस्तार से बताऊंगा। ज्योतिष कार्यक्रम की शुरुआत से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वे अभी ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता भद्रकाली और हर हर महादेव जरूर लिखें। प्यारे दोस्तों, जिनके सिर पर माता रानी का आशीर्वाद होता है, उनकी तरक्की हमेशा होती रहती है। आने वाले 5 दिनों में आपका सामना एक ऐसी स्त्री से होने वाला है जिसे ईश्वर ने विशेष रूप से आपके लिए चुना है। वह आपके जीवन में एक नई रोशनी लेकर आएगी ताकि आपके जीवन के दुख और दर्द खत्म हो सके। आपने अपने जीवन में बहुत कष्ट सहे हैं और अपनी पीड़ा को दिल में दबाकर रखा है, जिसे आप किसी से भी साझा नहीं कर पाए। लेकिन अब समय आ गया है कि आपको खुशियों का अनुभव हो, क्योंकि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, कई बार हमारे मन में बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन उन्हें किसी से साझा करना मुश्किल हो जाता है।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे आसपास कोई ऐसा नहीं नहीं होता जो हमारे दुख दर्द को समझ सके और जिसे हम अपना मानकर अपनी बातों को कह सके। आपने पहले भी जिन लोगों को अपना समझा, उनसे आपको धोखा ही मिला है। वही लोग जिन्हें आपने अपना सब कुछ मान लिया था, उन्होंने आपको कुछ भी नहीं समझा। इस कारण से आपके मन से लोगों पर से भरोसा उठ गया है। आप चाहकर भी अब अपने दिल की बात किसी से नहीं कह पाते। ऐसे में ईश्वर आपकी परेशानियों को कम करने के लिए आपके जीवन में एक विशेष स्त्री को भेज सकते हैं। यह स्त्री न केवल पुरुषों के लिए बल्कि महिलाओं के जीवन में भी आ सकती है। यह आपके जीवन को बेरंग से रंगीन बना देगी। जैसे ही इस स्त्री का आगमन आपके जीवन में होगा, आपके जीवन में बड़े चमत्कार और खुशियों की बरसात होगी। ऐसी घटनाएं होंगी कि आपको अपनी आंखों पर यकीन करना मुश्किल होगा। यदि आपके मन में कोई बड़ा तूफान चल रहा है तो यह स्त्री उसे शांत कर देगी। अब सवाल उठता है कि यह स्त्री कौन है और आप इसे कैसे पहचान सकते हैं। सबसे पहले तो जान ले कि यह स्त्री आपके जीवन में क्या बदलाव लाएगी। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसे पहचानने का तरीका क्या है और यह आपको कहां मिलेगी। इस जानकारी के साथ ही जो भी प्रभु श्री राम और संकट मोचन हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं, उनसे निवेदन है कि इस संदेश को पढ़ने के बाद जय श्री राम और संकट मोचन हनुमान जी की जय हो लिखकर आशीर्वाद प्राप्त करें। ऐसा करने से प्रभु श्री राम और हनुमान जी का आशीर्वाद आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लाएगा और आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा। अब बात करते हैं उस स्त्री के बारे में जो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने वाली है। यह स्त्री उन लोगों का असली चेहरा भी उजागर करेगी जो आपके जीवन में धोखे से भरे हुए हैं। वह लोगों के झूठे मुखौटे उतार देगी और जो लोग आपसे जलते हैं वे और भी जलने लगेंगे। यह स्त्री का नाम ए, एस, पी और आर से शुरू होता है। यह स्त्री ही आपके जीवन में आकर उसे बदल देगी। यह ध्यान रखें कि अपने दिल के दर्द को छुपाने में आप माहिर हो सकते हैं, लेकिन खुशियों को छुपा नहीं सकते। इसलिए जब तक यह स्त्री आपके जीवन में नहीं आती, तब तक इस बारे में किसी को कुछ ना बताएं। यह स्त्री आने वाले पांच से छह दिनों में किसी रास्ते पर या कहीं घूमने के दौरान आपसे मिल सकती है। यदि आप पुरुष हैं तो इससे दोस्ती हो सकती है और यदि आप महिला हैं तो यह स्त्री आपसे दोस्ती कर सकती है। हो सकता है कि आपके आसपास इस नाम की कोई स्त्री पहले से ही मौजूद हो जिसे आप अभी तक नजरअंदाज कर रहे थे। अगर आप उसके अच्छे गुणों को पहचानेंगे तो आप पाएंगे कि वह आपके जीवन में कितनी महत्वपूर्ण है। इस तरह से यह स्त्री आपके जीवन को खुशियों और समृद्धि से भर देगी। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन के अनोखे राज और भविष्य की घटनाओं का खुलासा इस परच में करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, आने वाले सात दिनों में आपके जीवन में बड़े बदलाव होने वाले हैं जो आपके लिए चुनौतीपूर्ण और रोमांचक साबित हो सकते हैं। आपकी इस जानकारी को देखकर खुद बागेश्वर बाबा भी हैरान रह गए हैं।
क्योंकि यह पहली बार हुआ है कि किसी एक व्यक्ति के तीन तीन पर्चे एक साथ निकले हैं और इन पर्चों में जो बातें सामने आई हैं वे आपके लिए अचंभित कर देने वाली हैं। जब आप इन बातों को सुनेंगे तो हो सकता है कि आपकी आंखों से आंसू नहीं बल्कि खून के आंसू बहने लगे। आने वाला समय बहुत ही चुनौतीपूर्ण है, लेकिन आपके पर्चे में कुछ सुखद संकेत भी मौजूद है। इन पर्चों में आपके जीवन की सबसे बड़ी खुशी की खबर भी है। साथ ही आपके जीवन में प्रेम और संपत्ति के योग भी बनते दिख रहे हैं। हालांकि दुर्घटना की संभावनाएं भी दिखाई दे रही हैं। आपके परिचय में क्या खास बातें निकल कर आई हैं, उसका पूरा विवरण मैं इस ज्योतिष कार्यक्रम में देने वाला हूं। अगले तीन दिनों में आपके जीवन में बड़ा बदलाव होने जा रहा है, इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरुआत से अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इसमें एक एक बात कीमती है और इसे मिस करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है। साक्षात महाधन लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। आपके परिचय में आपके सबसे बड़े शत्रु का नाम भी सामने आया है और आपको यह जानकर है हैरानी होगी कि वह शख्स आपके ही आसपास मौजूद है। वह व्यक्ति आपके काफी करीब है और आपके जीवन में उसकी एक खास भूमिका है। यह बात आपको हिला सकती है, क्योंकि इसमें आपकी कुछ छुपी हुई सच्चाई यहां भी सामने आई है। इसीलिए आपके कुछ बुरे कर्म और गलतियां जो जाने अनजाने में हुई हैं, उनका हिसाब भी इस परिचय में दिया गया है। साथ ही आपके जीवन में आने वाली सबसे बड़ी खुशी और कुछ ऐसी बातें जो आपको हैरान कर देंगी, उनका खुलासा भी इसी ज्योतिष कार्यक्रम में है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में किसी पर भी बिना सोचे समझे भरोसा मत करिए। यह दुनिया केवल स्वार्थ के आधार पर चलती है। जब तक आपके पास कुछ देने के लिए है, लोग आपके साथ रहेंगे, लेकिन जिस दिन आप उनके काम के नहीं रहे, उस दिन लोग आपको छोड़ देंगे, चाहे वे आपके अपने ही क्यों ना हों। इसीलिए सबसे पहले खुद के बारे में सोचे, फिर अपने अपनों के बारे में। कई लोग पहले अपने परिवार का ख्याल रखते हैं, खुद भूखे रहकर भी अपने अपनों का पेट भरते हैं। यह अच्छी बात है, लेकिन यह मत भूलें कि इस दुनिया में सबसे पहले खुद का ख्याल रखना जरूरी है। इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखिए और अपने जीवन में आने वाले बदलावों के लिए तैयार रहे। लेकिन प्यारे दोस्तों, इंसान की यह प्रवृत्ति अक्सर बहुत अच्छी होती है, लेकिन कभी-कभी यह उसे मुश्किल में डाल देती है, यहां तक कि उसकी मृत्यु का कारण भी बन सकती है, क्योंकि हकीकत यह है कि कोई और आपकी चिंता नहीं करता। आपको अपनी देखभाल खुद ही करनी होगी। अगर आप अच्छे रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, तो ही अपने परिवार का ठीक से ख्याल रख पाएंगे और उनकी जरूरतें पूरी कर पाएंगे।
लेकिन अगर आप खुद ही स्वस्थ नहीं रहेंगे तो फिर आपके परिवार का क्या होगा। इसलिए पहले अपना ध्यान रखें और फिर अपनों का ख्याल करें। अब प्यारे दोस्तों, हम अगली बात की ओर बढ़ रहे हैं जिसे आपको ध्यान से सुनना चाहिए। सबसे पहले ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दीजिए, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके तीन तीन पचों में आखिर क्या बातें निकल कर आई हैं। इसमें कई महत्वपूर्ण जानकारियां और कुछ काले राज्य सामने आए हैं जिनका खुलासा बागेश्वर धाम सरकार ने किया है। इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को हल्के में लेना बड़ी भूल होगी। अगर आपने इसे अनदेखा किया तो समाज में आपकी इज्जत पर असर पड़ सकता है और आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। समय बहुत नाजुक है मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरुआत से अंत तक देखना ना भूलें। मैंने आपके लिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को बहुत मेहनत से बनाया है और अगर आप इसे लाइक नहीं करते तो यह मेरे प्रयासों की अनदेखी होगी। तो प्यारे दोस्तों, अभी के अभी ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव जरूर लिखिए, ताकि देवाधिदेव महादेव की कृपा आप पर बनी रहे। अब आइए जान लेते हैं कि आखिर बागेश्वर बाबा के पचों में क्या रहस्य सामने आए हैं, कौन सा बड़ा पाप आपसे हुआ है, कौन है आपका सबसे बड़ा दुश्मन और कौन सी खुशखबरी आपके जीवन में दस्तक देने वाली है। पूरी जानकारी ध्यान से सुने, क्योंकि पचों में यह भी बताया गया है कि एक विशेष शक्ति आपके घर की दहलीज पर बैठी हुई है। इसे नजरअंदाज ना करें और सतर्क हो जाइए। यह शक्ति आपके पूरे घर परिवार को संपन्न बना सकती है, लेकिन एक छोटी सी गलती भी इसे आपसे नाराज कर सकती है। अगले तीन दिन यानी अगले बासठ घंटे आपके जीवन में बड़े बदलाव लेकर आ सकते हैं। आखिर यह शक्ति कौन है जो आपके घर की दहलीज पर बैठी है और आपको दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन वह आपके ऊपर बहुत प्रसन्न है। आइए जान लेते हैं कि आखिर यह बदलाव क्या है और कौन सी घटनाएं आपके जीवन में घटित होने वाली हैं। यह जानकारी पूरी तरह सटीक है, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखिए और उसमें कही गई बातों को समझिए। यह समय आपके लिए बहुत खास है और यह संकेत दे रहा है कि अगले तीन दिनों में आपके जीवन में कई घटनाएं घटने वाली हैं। कुछ घटनाएं आपको बेहद खुशी देंगी और आपकी परेशानियों को कम करेंगी, वहीं कुछ घटनाएं आपके लिए कठिनाई पैदा कर सकती हैं। इसलिए सतर्क रहे और सावधानी से आगे बढ़ें। इस ज्योतिष कार्यक्रम में दी गई सलाह को समझे और कठिन समय से बचने के लिए सही कदम उठाएं। प्यारे दोस्तों, एक पितृदेवता आपके घर आ चुका है।
प्यारे दोस्तों, यह पितृदेवता आपसे यह एक चीज मांग मांग रहा है। अगर इस देवता का मांग पूरा नहीं करते हैं तो आपके साथ बहुत बड़ा घटना घटित होगा। ऐसा घटना आपके साथ होगा कि आपका पूरा परिवार है रोड पर आ जाएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, जल्दी से पितृदेवता का मांग पूरा कर दीजिए। प्यारे दोस्तों, समय बहुत कम है, बिल्कुल भी लापरवाही नहीं चलेगा। प्यारे दोस्तों, जितना जल्दी हो सके पितृदेवता का मांग पूरा करना होगा, नहीं तो प्यारे दोस्तों, यह पितृदेवता आपसे नाराज हो जाएगा, यह पितृदेवता आपसे गुस्सा हो जाएगा, यह पितृदेवता आपसे क्रोधित हो जाएगा। और यह बात आपको अच्छे से पता होगा कि अगर पितृदेवता आपसे गुस्सा हो गया तो आपका पूरा परिवार को यह पितृदेवता रोड पर ले आएगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मजाक समझने की भूल मत करना, वरना यह देवता आपका पूरा परिवार को मिट्टी में मिला देगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, पितृदेवता का मांग पूरा करना बहुत ही जरूरी है। तो प्यारे दोस्तों, आखिर यह पितृदेवता आपसे क्या मांग रहा है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना। प्यारे दोस्तों, आज का ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा। आपका जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं रहेगा। आपका जीवन धन धान्य से भरपूर हो जाएगा। यह पितृदेवता आपका बंद किस्मत का ताला खोल देगा। प्यारे दोस्तों, मुझे पता है आपको मेरे बातों पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन प्यारे दोस्तों, यह सौ प्रतिशत सत्य है। अगले 48 घंटे के अंदर आपका किस्मत का पासा पलट जाएगा। प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में जितना ज्यादा दुख दर्द झेले हैं, उतना ही ज्यादा अब आपको लाभ मिलेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। पितृदेवता के आशीर्वाद से आपके जीवन में ऐसा ही कुछ होने वाला है। प्यारे दोस्तों, पितृदेवता के आशीर्वाद से अब आपका भाग्य उदय होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब जो बड़ी सफलता आपको मिलने वाला है, उसे देखकर आस पड़ोस के लोगों में खलबली मच जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपके पास हर वह चीज होगा जिस चीज के लिए आप सालों से तड़प रहे थे। क्योंकि प्यारे दोस्तों, ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली राशि आपका राशि बनने जा रहा है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, अब आपके पास किसी भी चीज की कमी नहीं होगा। आपके पास धन दौलत, रुपया, पैसा, गाड़ी, बंगला सब कुछ होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, पितृदेवता के आशीर्वाद से आपकी घर की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जी हां प्यारे दोस्तों, पितृदेवता का इस प्रकार की कृपा दृष्टि आपके ऊपर पड़ने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने जा रहे हैं, इसे अगर आप पूरा सुन लेंगे तो मैं आपको लिख कर देता हूं, आप अपने मोहल्ले का सबसे अमीर इंसान बन जाओगे, आप करोड़पति बन जाओगे, आपके पास किसी भी चीज की कमी नहीं होगा। आप जो भी चीज हासिल करना चाहेंगे वह चीज आपको एक झटके में मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, चारों तरफ से बधाई का कॉल आने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, जिला के लिए आप सालों से तड़प रहे थे, वह चीज अगले 48 घंटे के अंदर आपको मिलने वाला है। अब धन दौलत, रुपया पैसा, गाड़ी, बंगला सब कुछ आपके पास होगा। आपके पास किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बताते हैं, आपका जिंदगी में खुशियों का कमल खिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले 48 घंटे के अंदर दो बड़ी खुशखबरी और सात बड़ा गुड न्यूज आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, यह सात बड़ा गुड न्यूज आपको हर हाल में मिलकर रहेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपके ऊपर पितृदेवता का आशीर्वाद पड़ चुका है। आपके ऊपर पितृदेवता का आशीर्वाद है। पितृदेवता का साया आपके घर परिवार के ऊपर है और पितृदेवता के आशीर्वाद से ही आपको यह सात बड़ा गुड न्यूज मिलने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, यह सात बड़ा गुड न्यूज आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको यह एक काम करना होगा। प्यारे दोस्तों, अगर अगले 48 घंटे के अंदर यह एक काम कर लेते हैं तो प्यारे दोस्तों, आपका भाग्य बदल जाएगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगर यह एक काम आप नहीं करते हैं तो आपका आपका सपनों पर पानी फिर जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपका सजाया हुआ सपना पूरा नहीं होगा, आपका सपना साकार नहीं होगा। अगर प्यारे दोस्तों, आप अपना जीवन बदलाव चाहते हैं, आप अपने मन में जो सपना सजाए हैं उसे साकार करना चाहते हैं, तो अगले 48 घंटे के अंदर पितृदेवता का आपको पूजा करना होगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, पितृदेवता आपसे पूजा मांग रहा है। इसलिए प्यारे दोस्तों, पितृदेवता का अगले 48 घंटे के अंदर आपको पूजा करना होगा। प्यारे दोस्तों, 48 घंटे के अंदर अगर पितृदेवता का पूजा करते हैं तो आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। आपके जीवन में एक भी दुख तकलीफ नहीं रहेगा, आपका जीवन में एक भी परेशान नहीं रहेगा। पितृदेवता के आशीर्वाद से आपका जीवन का सारा दुख दर्द समाप्त हो जाएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर पितृदेवता का पूजा अवश्य करें। प्यारे दोस्तों, दुश्मन का राम नाम सत्य होगा। ऐसा बड़ा भयानक घटना दुश्मन के साथ होगा। प्यारे दोस्तों, दुश्मन का नाम का पर्चा निकल चुका है। अब यह तो हर हाल में होकर ही रहेगा। अब दुश्मन को कोई नहीं बचा सकता है। प्यारे दोस्तों, आपका दुश्मन ने बहुत मनमानी कर लिया, अब और नहीं, अब दुश्मन का छूटेंगे। यह बात आप लिख करके रख लो।
प्यारे दोस्तों, अब आपका दुश्मन खून का आंसू रोने वाला है और आपको इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी कि आपका पूरा परिवार खुशी से नाचने लगेंगे। प्यारे दोस्तों, आज का ज्योतिष कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खास है। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को मजाक समझने की गलती मत करना, क्योंकि प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो भी जानकारी आपको बताने जा रहे हैं वे सभी जानकारियां बागेश्वर बाबा के पचे में निकल चुका है। प्यारे दोस्तों, पूरा ज्योतिष कार्यक्रम ध्यान से देखना, वरना बहुत पछताओगे। प्यारे दोस्तों, आज जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं बहुत खास है, इसीलिए कान लगाकर ध्यान से सभी बातों को सुनना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपके आसपास एक दिव्य शक्ति रहती है और आपको हमेशा आपका दुश्मन से रक्षा करती है। प्यारे दोस्तों, यह दिव्य शक्ति हमेशा आपको सभी मुसीबत से बचाती है। हर कदम पर यह दिव्य शक्ति आपके साथ है। आखिर प्यारे दोस्तों, यह दिव्य शक्ति क्यों आपके साथ है? यह दिव्य शक्ति आपका क्यों रक्षा कर रही है और यह दिव्य शक्ति आपसे क्या चाहती है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना। प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई सभी जानकारियां सोने चांदी से भी कीमती होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, जिन सपनों को पूरा करने के लिए आप दिन रात मेहनत करते हैं, वह सपना अब आपका पूरा होने वाला है। वह सपना अब आपका सच होने वाला है। प्यारे दोस्तों, समय का पहिया घूम चुका है और इंतजार की घड़ियां समाप्त हो चुकी हैं, क्योंकि परमात्मा के घर से तीन बड़ा शुभ संदेश आ चुका है। प्यारे दोस्तों, एक साथ तीन बड़ा गुप्त संदेश आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आने वाले 48 घंटे के अंदर आपका किस्मत का पासा पलट जाएगा। बस आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जानकारी ई के लिए आपको बता दें, जिन लोगों का कर्म अच्छा होता है भगवान उसके साथ हमेशा रहते हैं और कभी भी उसके साथ भगवान बुरा नहीं करते हैं और कभी उसके साथ बुरा होने भी नहीं देता है। और पिछले कुछ सालों से आप कोई भी बुरा काम नहीं किए हैं, इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपके जीवन में बड़ा बड़ा चमत्कार होगा। अब आपकी तरक्की देखकर दुश्मन की आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। अब आपका किस्मत शेर की तरह दहाड़ मारेगी। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, ऊपर वाला जब भी देते हैं छप फाड़ के देते हैं और अब ऐसा ही आपके साथ होने वाला है। ऊपर वाले छप्पर फाड़ के धन दौलत अब आपको देने जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस समय अवधि में जो मौका आपको मिलने वाला है, ऐसा मौका फिर दोबारा कभी नहीं मिलेगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, इस मौके को हाथ से जाने मत देना। प्यारे दोस्तों, कुछ समय से आप अपने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं, लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अब खुशी मनाने का समय आ चुका है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, परमात्मा के द्वारा सीधा संकेत मिल चुका है कि अब आपका जीवन पहले से हजार गुना बेहतर होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही अब आपके जीवन में होने वाला है। लेकिन प्यारे दोस्तों, इस बात का हमेशा ध्यान रखें, कभी भी किसी व्यक्ति के साथ आप अपना गुप्त बातें शेयर ना करें, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप जिसे अपना समझते हैं असल में वह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन होता है और वही लोग आपकी खुशियों में आग लगाने का काम करता है। वही लोग आपके ऊपर जादू टोना करके आपका पूरा घर परिवार बर्बाद करने के फिराक में रहता है। इसलिए प्यारे दोस्तों, किसी भी बाहरी व्यक्ति पर विश्वास ना करें और अपना गुप्त बातें किसी भी व्यक्ति के साथ शेयर ना करें। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से जय मां भद्रकाली, जय मां दुर्गा अवश्य लिखें। माता रानी की कृपा और आशीर्वाद आप सभी को मिलेगा और माता रानी की कृपा से आपके जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं देखने को नहीं मिलेगा। प्यारे दोस्तों, जैसे कि ज्योतिष कार्यक्रम की शुरुआत में ही आपको हम बताए थे कि एक दिव्य शक्ति आपके आसपास रहती है और आपका रक्षा कर रही है। तो प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, वह दिव्य शक्ति कोई और नहीं बल्कि स्वयं मां दुर्गा है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, साक्षात मां दुर्गा आपका प्राण का रक्षा कर रही है। प्यारे दोस्तों, आपका दुश्मन से मां दुर्गा आपको बचा रही है। प्यारे दोस्तों, आप बहुत भाग्यशाली हैं, आप बहुत किस्मत वाले हैं जो आपके ऊपर साक्षात माता दुर्गा की आशीर्वाद है और माता दुर्गा आपकी रक्षा कर रही है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, माता दुर्गा कभी भी अपने भक्तों को अकेला नहीं छोड़ता है। हमेशा माता दुर्गा अपने भक्तों के आसपास रहते हैं और जब भी देखते हैं कि उनके भक्तों को कोई मारने का प्लान कर रहा है या फिर किसी भी प्रकार से उनके भक्तों को नुकसान पहुंचाने का प्रयास कर रहा है, तो माता दुर्गा अपनी दिव्य शक्ति से अपने भक्तों का रक्षा करती है और उस व्यक्ति को सजा देते हैं जो माता दुर्गा की भक्तों को कष्ट पहुंचाने का प्रयास करता है, दुख पहुंचाने का प्रयास करता है। और आपका दुश्मन ने आपके ऊपर कई बार जानलेवा हमला करने का प्रयास किया है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका दुश्मन को मां दुर्गा से कोई नहीं बचा सकता है। मां दुर्गा अब आपका दुश्मन का नरसंहार करेगी। अब दुश्मन को मां दुर्गा धूल चटाएगी। अब दुश्मन आपका पैरों में गिरकर माफी मांगेगा। ऐसा सजा दुश्मन को मां दुर्गा देने वाली है और आपको बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी मां दुर्गा प्रदान करेगी। मां दुर्गा के आशीर्वाद से अब आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। प्यारे दोस्तों, 48 घंटे के अंदर आपके साथ यह एक घटना होकर रहेगा। इस घटना को होने से कोई नहीं रोक सकता है।
प्यारे दोस्तों, एक एक शब्द सौ प्रतिशत सत्य है, इसे कोई गलत साबित नहीं कर सकता है। प्यारे दोस्तों, आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको बहुत महत्वपूर्ण बातें बताने वाले हैं। आपके जीवन की असली सच्चाई के बारे में बताने वाला हूं। प्यारे दोस्तों, सच सुनकर आप अपनी आंखों से आंसू रोक नहीं पाओगे, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। प्यारे दोस्तों, दोनों आंखों से आंसू बहेगा, ऐसा घटना आपके जीवन में घटित होने वाला है। प्यारे दोस्तों, सिर्फ 48 घंटे के अंदर आपका जिंदगी में एक बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। 48 घंटे के अंदर आपका जीवन में बहुत बड़ा घटना घटित होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को बहुत सारी बातों को ध्यान में रखते हुए निर्माण किया गया है। जैसे कि प्यारे दोस्तों, आने वाले समय में आपका जीवन में कौन सा बदलाव होगा, इस समय आपके जीवन में कौन सा चमत्कार होगा और कौन-कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपका कुंडली में एक ऐसा शुभ योग का निर्माण हुआ है जिसका आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे कि ऐसा शुभ योग आपका कुंडली में निर्माण होगा। प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में बहुत महत्वपूर्ण शुभ योग का निर्माण हुआ है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, आने वाले 48 घंटे के अंदर आपके जीवन में एक भयंकर बदलाव होगा, आपका जीवन में एक बड़ा परिवर्तन होगा। प्यारे दोस्तों, अचानक आप सभी का किस्मत में हलचल होने लगेगा और आपकी आंखों के सामने एक ऐसी घटना होगी जिससे आपका जीवन का पासा पलट जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब मौका पर चौक मारने का समय आ चुका है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 48 घंटे तक आपको को कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होगा। विशेष सावधानी आपको रखनी होगी जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। इसीलिए प्यारे दोस्तों, ध्यान रहे, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी स्किप मत करना। ज्योतिष कार्यक्रम को अगर भगा भगा कर देखोगे तो आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम का बिल्कुल भी लाभ नहीं मिलेगा। किसी भी प्रकार की कोई चमत्कार आपके जीवन में नहीं होगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखना। प्यारे दोस्तों, अब आपकी जिंदगी से सभी समस्याएं हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगी। अब आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में धन प्राप्ति योग का निर्माण हो चुका है और अब आपके पास बहुत सारा पैसा आने वाला है। प्यारे दोस्तों, अब आपके पास इतना पैसा आएगा कि गिनती करते करते थक जाओगे। प्यारे दोस्तों, मेरा बात हल्के में मत लेना, क्योंकि प्यारे दोस्तों, जो भी बातें हम आपको बता रहे हैं वे सभी बातें आपका जन्म का राशि चंद्र रा के आधार पर आधारित है, जो कि प्यारे दोस्तों आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण है। इसे कोई गलत साबित नहीं कर सकता है।
प्यारे दोस्तों, यदि हमारा एक भी बात गलत निकला तो मैं आपको वचन देता हूं, जिंदगी भर आपका गुलामी करूंगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपका जीवन का असली खेल शुरू होने वाला है और अब आपका अच्छे जिंदगी का शुरुआत होने वाला है। प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों से फुल गारंटी के साथ कहता हूं, आप सभी का जीवन हीरे मोती की तरह चमकने वाला है। प्यारे दोस्तों, तो अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपका जीवन बदलने से कोई नहीं रोक सकता है। बस आपको ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखना है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, भगवान एक मौका हर एक इंसान को देते हैं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा जिसे भगवान ने मौका नहीं दिया। भगवान ने सबको मौका दिया है और जिसे भगवान ने मौका नहीं दिया है उसे आज नहीं तो कल भगवान जरूर मौका देंगे ताकि वह व्यक्ति अपने जीवन में सफल हो जाए। प्यारे दोस्तों, आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं। यह बड़ी हैरानी वाली बात है कि पैसा सिर्फ इंसान ही कमाते हैं, लेकिन भूख कोई नहीं मारता, सबका पेट भरता है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, भगवान जब किसी जीव जंतु को जन्म देते हैं तो उनका खाने का प्रबंध भगवान करके भेज देते हैं ताकि कोई भी जीव जंतु भूख ना मारे। वैसे ही प्यारे दोस्तों, भगवान इंसान के लिए भी सब कुछ तय करके इस धरती पर भेजते हैं ताकि कोई भी इंसान भूख ना मारे। थोड़ा बहुत आपके जीवन में कष्ट हो सकता है, परेशानी हो सकता है, लेकिन आप भूखे नहीं मारेंगे, इस बात की गारंटी है। और भगवान आपको एक बार ऐसा भी मौका देंगे जब आप मेहनत करके बहुत आगे बढ़ सकते हैं। आपके पास बहुत सारा पैसा आ जाएगा, किसी भी चीज की कमी आपके पास नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपका जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। अब आपका जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। 48 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगा। प्यारे दोस्तों, खुशखबरी सुनकर आपका पूरा घर, हर परिवार खुशी से नाचने लगेंगे। इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, चारों तरफ आपका ही बोलबाला होगा। अब तो आपका भाग्य 100% चमकने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ब्रह्मांड के सभी देवी देवता का आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है, इसलिए अब आपका भाग्य 100% चमकने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, 48 घंटे के अंदर आपके साथ एक ऐसा शुभ घटना होगा जो आपको राजा बना देगा। प्यारे दोस्तों, यह घटना आपको करोड़पति बना देगा। जी हां प्यारे दोस्तों, ब्रह्मांड के सभी देवी देवताओं के आशीर्वाद से ऐसा घटना आपके जीवन में होने वाला है और आपका किस्मत बदलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के भीतर एक नहीं, दो नहीं, एक साथ पांच बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, अब आपके जीवन में एक ऐसा भयंकर कांड होगा जिसका स्वागत दोनों हाथ से ताली बजाकर करना होगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ब्रह्मा विष्णु महेश का बहुत बड़ा आदेश आ चुका है। अब आपका जीवन ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से धन्य होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आपका राशि वालों का भाग्य सातवें स्थान पर गोचर करेगा।
प्यारे दोस्तों, 100% सटीक भविष्यवाणी आपके लिए लेकर आया हूं। ऐसा भविष्यवाणी आज तक किसी ने आपके लिए नहीं किया होगा, इसलिए घर का खिड़की दरवाजा बंद करके पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अकेले में देखना। प्यारे दोस्तों, अगर आपकी जिंदगी ना बदल जाए तो फिर कहना दोस्त। तो आपको बता दें, भगवान ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से गली मोहल्ले में आपका ही नाम का चर्चा होगा। प्यारे दोस्तों, चारों तरफ आपका ही डंका बजेगा। प्यारे दोस्तों, भगवान के घर देर होते हैं, अंधेर नहीं। और यह बात अब आपको अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से अब आपका जीवन बदलने वाला है, आपका किस्मत चमकने वाला है। प्यारे दोस्तों, 48 घंटे के अंदर आपको खुशखबरी का कॉल मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, अब आपको जो बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। प्यारे दोस्तों, अब आप खुशी से झूम उठेंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका किस्मत का खजाना अब आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, 48 घंटे के अंदर सफलता की चाबी आपके हाथ में होगा। प्यारे दोस्तों, भगवान के आशीर्वाद से अब तारीख के रास्ते खुलने वाले हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आपका तकदीर चमकने वाला है। प्यारे दोस्तों, 48 घंटे के अंदर आपके साथ तीन अनोखा चमत्कार होगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, बहुत बड़ा शुभ संकेत मिल चुका है और यह शुभ संकेत आपको लखपति नहीं, सीधा करोड़पति बनाएगा। प्यारे दोस्तों, गांव मोहल्ले में डीजे बजाकर नाचोगे, इतनी बड़ी और भयानक कामयाबी आपके मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपका पूरा घर परिवार खुशी से झूम उठेंगे और आपका फूटी किस्मत चमकने लगेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अचानक घोड़े की तरह दौड़ेगी आपका किस्मत। प्यारे दोस्तों, यह खुशखबरी सबको चौंका देगा। प्यारे दोस्तों, ऐसा खुशखबरी आपको मिलने वाला है कि आपका दुश्मन भी दोनों हाथों से ताली बजाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आपको अच्छे कर्मों का फल मिलने वाला है। आप पिछले समय अवधि में जितना अच्छे कर्म किए हैं, उतना ही ज्यादा अब आपको अच्छा फल मिलेगा। प्यारे दोस्तों, आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी अब आपको मिलने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, ब्रह्मा का लिखा कोई बदल नहीं सकता है और ब्रह्मा ने जो आपका किस्मत में लिखा है वह आपको हर हाल में मिलकर रहेगा और ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है। प्यारे दोस्तों, अब आपकी किस्मत सन जाएगी। प्यारे दोस्तों, अब अचानक होगा तीन बड़ा बदलाव। जी हां प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के भीतर पांच बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आप अपनी दुख भरी जिंदगी को हमेशा के लिए बाएं बाएं कर दीजिए। अब आपका दुख भरी जिंदगी समाप्त होने वाला है और आपको स्वर्ग जैसा खुशियां मिलने वाला है। अब आपको सभी क्षेत्र में कामयाबी मिलने वाला है।
प्यारे दोस्तों, कलयुग में पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि एक साथ एक नहीं, दो नहीं, पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। और ये पांच बड़ी खुशखबरी हर हाल में आपको मिलकर रहेगा। सिर्फ 48 घंटे के अंदर ये पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगा। प्यारे दोस्तों, अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं आपको पांच लाख रुपए का इनाम दूंगा। प्यारे दोस्तों, अब दुश्मन आपका तलवे चाटेगी। प्यारे दोस्तों, एक झटके में आपको बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी मिलने वाला है। एक झटके में आपको बहुत बड़ी सफलता मिलने वाला है। अब आपका बराबरी कोई नहीं कर सकता सकता है। आपका बराबरी करने वाले दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ है। आपसे बराबरी करने वाले दुनिया में पैदा लेंगे, वह अलग बात है, लेकिन अभी तक किसी ने पैदा नहीं लिया है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, सबसे शुभ राशि आपका राशि बनने जा रहा है और आपका किस्मत का पासा अपडेट होने जा रहा है। अब आपका जीवन का एक नया पन्ना शुरू होने वाला है और आपके लिए किस्मत का द्वार खुलने वाला है। यकीन मानिए प्यारे दोस्तों, सब्र का फल मीठा होता है। जो जितना सब्र करता है, भगवान उसे उतना ही ज्यादा धन दौलत प्रदान करते हैं। प्यारे दोस्तों, जो भगवान पर विश्वास रखते हैं, उस व्यक्ति का विश्वास भगवान कभी नहीं तोड़ते हैं। और एक दिन ऐसा आता है जब वह व्यक्ति भगवान को सब कुछ देते हैं, जिस जिस चीज की उसे जरूर होता है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आज नहीं तो कल आपको हर वह चीज मिलेगा जिस चीज की जरूरत आपको है, क्योंकि साक्षात भगवान ब्रह्मा जी का आशीर्वाद आपके ऊपर पड़ चुका है। ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से अब आपको बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगा, बहुत बड़ा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होगा। प्यारे दोस्तों, ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। बाबा भोलेनाथ का विशेष कृपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के ऊपर हमेशा बना रहेगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब आपको महादेव जी के आशीर्वाद से एक ऐसा खुशखबरी मिलेगा जिसका आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। प्यारे दोस्तों, भगवान के आशीर्वाद से अब आपका जिंदगी स्वर्ग जैसा सुंदर और गंगा जल जैसा पवित्र होने वाला है। अब आपका तारीफ दुश्मन भी करेंगे। ऐसा ऐसा भयानक चमत्कार अब आपके जीवन में होने वाला है। आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। जब हम स्वास्थ्य की बात करते हैं तो यह केवल शारीरिक स्वास्थ्य तक सीमित नहीं होता है, बल्कि मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य भी इसके अंतर्गत आते हैं। यदि आप अपने कार्यों में अत्यधिक व्यस्त रहते हैं और अपने शरीर की अनदेखी करते हैं तो यह आपको दीर्घकालिक रूप से नुकसान पहुंचा सकता है। अतः आज आपको सलाह दी जाती है कि आप अपने दिन की शुरुआत एक अच्छे व्यायाम या योग से करें, जो न केवल आपकी शारीरिक ताजगी को बढ़ाएगा बल्कि मानसिक शांति भी प्रदान करेगा।
स्वास्थ्य का सीधा संबंध हमारी दिनचर्या और आहार से भी होता है। आज यह विशेष रूप से महत्वपूर्ण है कि आप अपने आहार में पौष्टिक भोजन शामिल करें। ताजे फल, सब्जियां और प्रोटीन युक्त भोजन आपको ऊर्जावान बनाए रखेगा। इसके अलावा यदि आप लंबे समय से किसी स्वास्थ्य समस्या का सामना कर रहे हैं तो डॉक्टर से परामर्श लेना बेहतर होगा। दिन भर की थकान और तनाव से बचने के लिए ध्यान और प्राणायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। मित्रता और संवाद में सतर्कता। आज के दिन एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि आपका कोई मित्र आपकी किसी बात का बुरा मान सकता है। मानव संबंधों में संवाद का एक बड़ा महत्व होता है। कई बार हम अनजाने में कुछ ऐसा कह जाते हैं जो हमारे प्रियजनों को आहत कर सकता है। इस स्थिति से बचने के लिए आपको अपने शब्दों और भावनाओं पर विशेष ध्यान देना होगा। जब आप अपने मित्रों से बातचीत करें तो उनकी भावनाओं का ध्यान रखें, उन्हें महसूस कराएं कि आप उनकी परवाह करते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी बात से वह आहत हो सकते हैं तो उसे कहने से पहले दो बार सोचें। यह भी संभव है कि आपका मित्र आपके प्रति ईर्ष्या या नकारात्मकता महसूस कर रहा हो। ऐसे में उसे समझाने का प्रयास करें और उनके दृष्टिकोण को समझने की कोशिश करें। मित्रता में ईमानदारी और सहानुभूति का होना जरूरी है। इस प्रकार आप किसी भी मतभेद को सुलझा सकते हैं और संबंधों को और भी मजबूत बना सकते हैं। करियर में तरक्की। आज का दिन आपके करियर के लिए भी अच्छा हो सकता है। आपकी तरक्की में आ रही बाधाएं दूर होने के संकेत मिल रहे हैं। करियर में उन्नति करना हर किसी का सपना होता है, लेकिन यह सपने तभी साकार होते हैं जब हम कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प से काम करते हैं। अगले दो दिन के भीतर आपकी जिंदगी में जो खुशखबरी आने वाली है उसकी चर्चा करना हमारे लिए भी गर्व की बात है। ऐसा कहा जाता है कि जब जीवन में इतनी बड़ी खुशखबरी आए कि आपके घर का आंगन धन धान्य से भर जाए तो बारह ब्राह्मणों को भोजन कराना अनिवार्य हो जाता है। यह एक परंपरा है जो न सिर्फ धन और समृद्धि की वृद्धि के लिए होती है, बल्कि भगवान की कृपा को प्राप्त करने के लिए भी की जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि यह खुशखबरी क्या है और क्यों आपको अगले दो दिन में बारह ब्राह्मणों को भोजन कराना पड़ेगा। दोस्तों, अगले कुछ ही समय में आपको ऐसे शुभ संकेत मिलेंगे जो जीवन के हर पहलू में सफलता, समृद्धि और सुख का प्रतीक होंगे। यह संकेत आर्थिक रूप से भी आपको इतना सशक्त बनाएंगे कि आपके पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी। ऐसा धन जो आपके घर को भर देगा, आपके परिवार को खुशहाल बनाएगा और आपकी सारी आर्थिक चिंताओं को समाप्त कर देगा।
धन की यह बारिश न केवल आपको बल्कि आपके आसपास के लोगों को भी सुख संपन्नता प्रदान करेगी। इस समय में जो सबसे बड़ी खुशखबरी होगी वह यह होगी कि आपको अपने कार्यों में सफलता मिलनी शुरू होगी। वो योजनाएं जिन पर आप लंबे समय से काम कर रहे थे अब सफल होंगी। इन कार्यों की सफलता इतनी अद्भुत होगी कि आपको खुद विश्वास नहीं होगा कि सब कुछ इतनी जल्दी और इतनी आसानी से हो गया। आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी और आपके मित्र और परिवारजन भी आपकी इस सफलता का जश्न मनाएंगे। यह खुशखबरी जीवन में एक ऐसा बदलाव लेकर आएगी जिसे आप वर्षों से प्रतीक्षा कर रहे थे।